अब हम चलते हैं इसके कुछ Services की ओर कि रिटेलर्स कौन-कौन सी Services प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहले wholesaler को, retailer की वजह से wholesaler को क्या फायदा होता है। Retailer कंज्यूमर से काफी सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है जो wholesaler को बता देता है। कंज्यूमर को क्या चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, कितना क्वालिटी का चाहिए, कितने अमाउंट का चाहिए, कब चाहिए, कौन से मौसम में क्या चाहिए, तो सारी इंफॉर्मेशन retailer यहां से कलेक्ट करता है और wholesaler को पहुंचा देता है। दूसरा बेनिफिट ये भी है, डिमांड क्रिएट करता है। अब wholesaler को तो प्रोडक्ट कैसे सेल करना है, retailer के थ्रू। Retailer पहले मार्केट में से डिमांड पता करेगा कि क्या मार्केट के अंदर क्या चाहिए, कंज्यूमर क्या मांग रहे हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग वो डिमांड किसके आगे रखता है, wholesaler को। अब wholesaler के आगे मान लो वो डिमांड ना रखे retailer, तो क्या लगता है wholesaler सेल कर पाएगा? नहीं। तो wholesaler की डिमांड क्रिएट करने का काम कौन करता है, retailer करता है। लोकल एडवर्टाइजमेंट, अब बहुत बड़े लेवल पर एडवर्टाइजमेंट तो ये कर देता है, पर लोकल एडवर्टाइजमेंट घर के आसपास के लोगों को प्रोडक्ट के बारे में पता चले तो ये कौन बताता है, retailer. तो लोकल एडवर्टाइजमेंट करने का काम कौन करता है, retailer करता है। कैसे? कंज्यूमर आते हैं, कंज्यूमर का पुराने प्रोडक्ट और नए प्रोडक्ट, आने वाले प्रोडक्ट के बारे में भी इंफॉर्मेशन देता रहता है। तो रिटेलर्स लोकल लेवल की एडवर्टाइजमेंट करते रहते हैं। फिर, फिर आगे है हेल्प इन डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोडक्ट को सेल करने का काम भी करता है, क्योंकि wholesaler तो डायरेक्ट सेल नहीं कर सकता, तो इसके प्रोडक्ट को सेल करने का काम किसने किया, retailer ने। तो retailer डिस्ट्रीब्यूट करने का भी काम करता है। No need to meet consumers, इसको कस्टमर से मिलने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि कस्टमर्स या कंज्यूमर से मिलने का काम कौन कर लेता है, retailer कर लेता है। तो कहीं ना कहीं wholesaler को काफी सारी हेल्प प्रोवाइड करता है कौन, retailer. अब हम बात करते हैं कि रिटेलर्स की वजह से सोसाइटी को क्या बेनिफिट होते हैं या consumers को क्या बेनिफिट होते हैं। पहली बात, retailer कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, कंज्यूमर की जरूरत के अकॉर्डिंग उनको प्रोडक्ट अवेलेबल कराता है, चॉइस की सिलेक्शन देता है। कभी-कभी कंज्यूमर दुकान पे आया, उसको पता नहीं कौन सा प्रोडक्ट खरीदना है, तो उसको सिलेक्ट करने में भी बता, सिलेक्शन के अंदर भी, भी एडवाइसेस देता है, सजेशन देता है कि कौन सा प्रोडक्ट तुम्हारे लिए अच्छा है। फिर क्रेडिट परचेज की भी फैसिलिटी देता है। अब किसी कंज्यूमर के पास पैसा ना हो तो retailer उसको उधार भी दे देता है। होम डिलीवरी का भी टॉपिक आएगा, होम डिलीवरी ऑफ गुड्स। फिर आगे है नो फियर ऑफ चीटिंग। अब कंज्यूमर क्योंकि बार-बार आते हैं दुकानदार पे, कंज्यूमर क्योंकि बार-बार आते हैं दुकानदार के पास, तो कंज्यूमर को चीटिंग नहीं होने वाली है, कंज्यूमर के साथ धोखाधड़ी नहीं होने वाली है, क्योंकि कंज्यूमर के साथ अगर हमने एक बार चीटिंग कर ली तो कंज्यूमर दोबारा खरीदने के लिए नहीं आने वाला। फिर सप्लाई ऑफ फ्रेश गुड्स, ये सारी बातें आप Study कर पाओगे। Stock of goods of every season, her season की आइटम आपको रिटेलर्स के पास देखने को मिल जाती हैं। फ्री Services, काफी सारी Services फ्री भी देता है, प्रोडक्ट को रिप्लेस करने की, प्रोडक्ट को रिपेयर करने की, ये सारी Services भी देता है। फिर ये बात जो नेक्स्ट है मैंने आपको पहले ही बता दी, close relationship with the consumers.
फिर आगे है increase in the customers knowledge. Customers की नॉलेज भी तो इंक्रीज करता है, पुराने प्रोडक्ट नए प्रोडक्ट के बारे में, प्रोडक्ट यूज कैसे करना है, कब करना है, किन सिचुएशंस में प्रोडक्ट को यूज नहीं करना है, ये सारी इंफॉर्मेशन ये consumers को देता रहता है। फिर फ्री एडवाइसेस, प्रोडक्ट के बारे में फ्री एडवाइसेस सजेशन देना, है ना, प्रोडक्ट का क्या प्राइस है, प्रोडक्ट के प्राइसेस चेंज होने वाले, इस प्रोडक्ट के क्या बेनिफिट्स हैं, प्रोडक्ट कब यूज नहीं करना है, तो इस टाइप की सजेशंस एडवाइसेस वो consumers को देता रहता है।